स्वागत है एक बार फिर आपका अपने चैनल HatkePredictor में। तो आज हम बात करने वाले हैं PCB Blasters women versus PCB Challengers women का, जो मैच नंबर दो होने वाला है नेशनल टी ट्वेंटी कप का, जो कि पाकिस्तान वुमेन्स से खेला जा रहा है। वेदर रिपोर्ट की यहाँ पे बात करूँ तो थोड़ा रिस्की मैच रहेगा क्योंकि बारिश का चांसेस है यहाँ पे, लेकिन मैच भी होने का चांसेस है, लेकिन पूरा होगा इसकी गारंटी नहीं बता सकते। छोटा मैच भी चल सकता है या फिर मैच अबेंडन भी हो सकता है। अब यहाँ पे पिच और ग्राउंड रिपोर्ट की बात करें तो थोड़ा और सर्च करने के बाद थोड़ा और स्टैट्स हमें मिला है लास्ट मैच से भी। टोटल यहाँ पे आठ मैचेस का स्टैट्स मुझे मिला। बैटिंग फर्स्ट ने दो जीता है, बैटिंग सेकंड ने यहाँ पे छः जीता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे लास्ट मैच में भी मैंने कहा था 170 यहाँ पे एवरेज है, लेकिन यहाँ पे वुमेन्स क्रिकेट है तो थोड़ा कम भी हमें देखने को मिल सकता है। जैसे कि मान लो 130 टू 140, बिलो 150 हमें देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो जैसे कि बता रहा था, पहला मैच जो था वो यहाँ पे थोड़ा अच्छा चला था, जैसे कि जैसे प्रेडिक्टेबल था वैसे ही चला था। 140 का यहाँ पे एवरेज स्कोर वुमेन्स के लिए बहुत अच्छा होता है, वो यहाँ पे बनते हुए दिखा। और विकेट्स मैं सोच रहा था कि थोड़ा ज़्यादा गिरेगा, लेकिन ज़्यादा विकेट नहीं गिरा था। टोटल सात विकेट गिरा था, जिसमें से एक रनआउट भी था। सात विकेट टोटल जो था वो बॉलर्स को मिला था। उसके बारे में अगर बात करें तो देखो, ब्लास्टर्स वुमेन ने 137 किया चार विकेट के नुकसान पे 20 ओवर में। उसको डायनामाइट्स वुमेन ने चेस कर लिया 138 सिर्फ तीन विकेट के नुकसान पे 19.1 ओवर्स में। और मैंने लास्ट मैच में भी आपको कहा था कि डायनामाइट्स यहाँ पे थोड़ा स्ट्रांग लग रही है तो डायनामाइट्स मैच जीत सकती है, और वैसे ही हुआ था, डायनामाइट्स ने मैच जीत लिया था। अब यहाँ पे फर्स्ट इनिंग्स में विकेट्स का देखो सिनेरियो, एक विकेट पेसर को मिला, दो स्पिनर को मिला, एक रनआउट यहाँ पे हुआ। फिर सेकेंड इनिंग्स में एक पेसर को मिला, दो यहाँ पे स्पिनर्स को मिला। तो ऐसे लग रहा है कि पिच थोड़ा स्लो बिहेव कर रहा है, तो यहाँ पे स्पिनर्स रोल में ज़्यादा हमें दिख रहे हैं। पेसर्स को सिर्फ दो ही विकेट मिला, लेकिन स्पिनर्स को यहाँ पे टोटल चार विकेट मिला है। क्योंकि एक मैच पे गेस मत करना, मेरे हिसाब से पेसर्स के लिए पिच अच्छा है, स्पिनर्स के लिए उतना खास नहीं है, लेकिन एक मैच से हम गेस नहीं कर सकते। एक दो या तीन एटलीस्ट मैचेस हमें देखना पड़ेगा कि कौन से बॉलर्स यहाँ पे ज़्यादा रोल में आ रहे हैं। तो अभी के लिए मान के चलेंगे कि न्यूट्रल पिच है, दोनों को यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है, पेसर और स्पिनर्स को। और बाकी न्यूज़ तो लास्ट मैच में भी मैंने आपको कहा था, टोटल 42 वुमेन्स इस सीज़न में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसमें बहुत सारे अच्छे टैलेंट को यहाँ पे इंटरनेशनल सर्किट में खेलने का मौका मिल सकता है। लाइव अगर आपको देखना है तो पीसीबी के यूट्यूब चैनल पे आप देख सकते हैं। 22 नवंबर से 1 दिसंबर तक पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में सारे मैचेस ये खेले जाएंगे। और यहाँ पे सारा शेड्यूल यहाँ पे दिया हुआ है, शेड्यूल देख सकते हो, स्क्वाड्स देख सकते हो, स्क्वाड चैलेंजर्स का, ब्लास्टर्स का, डायनामाइट्स का, तीनों का स्क्वाड्स है। और ये डिफेंडिंग चैंपियंस है यहाँ पे चैलेंजर्स। तो यहाँ पे अभी चैलेंजर्स ब्लास्टर्स के सामने मैच खेलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मेंशन मैंने किया हुआ है, Muneeba Ali top run getter थी और प्लेयर ऑफ the tournament थी लास्ट एडिशन में। तो मुनीबा अली एक अच्छी पिक है कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी के लिए भी, लेकिन इससे भी अच्छे पिक्स हमारे पास हैं। टॉप रन गेटर भी थी ये लास्ट सीजन में और इस सीज़न में भी ये लोग कोशिश करेंगे कि अपना टाइटल रीगेन करके रखें। उससे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पीसीबी ब्लास्टर्स के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की। प्लेइंग इलेवन मुझे लग रहा है कि वही होगा, कुछ चेंजेस नहीं होगा। होगा तो बॉलिंग डिपार्टमेंट में हो सकता है, जैसे कि हुरैना सज्जाद और तुबा हुसैन की जगह पे यहाँ से खतीजा किश्ती, अनुषा नासिर या नूरैन याकूब, किसी में किसी को भी चांस यहाँ पे मिल सकता है। तो चेंजेस सिर्फ इन दोनों पे एक्सपेक्टेड है, बाकी किसी पे चेंजेस मुझे लग नहीं रहा है कि यहाँ पे होगा। अब यहाँ से ओपन करते हुए हफ्सा और जवेरिया खान दिखे थे, जो कि हफ्सा अमजद ने चार ओवर की पूरी गेंदबाजी की थी, 18 रन्स भी स्कोर किए थे, एक विकेट भी इसने लिया हुआ था। स्पिनर है हफ्सा अमजद, नीचे आपको मैं दिखा दूंगा। उसके बाद जवेरिया खान 29, सिदरा अमीन एक, Javeria Rauf 35, Aliya Riaz 34 not out plus zero wicket, Natalia Parvez 12 not out plus zero wicket, Anam Amin ने एक विकेट लिया, सज्जाद ना तो बैटिंग ना तो बॉलिंग कुछ नहीं किया, महम तरीक ने एक विकेट लिया, सिदरा नवाज को बैटिंग करने का मौका मिला नहीं, तूबा हसन को विकेट नहीं मिला था यहाँ पे। तो बैटिंग ऑर्डर भी यही हो सकता है। अब लास्ट मैच में मैंने ओपन बॉलर्स और डेथ ओवर डेथ बॉलर्स नहीं बताए थे, तो इस मैच में इंक्लूड किया है उसको। अनम अमीन, नटिलिया परवेज आपको ओपन करते हुए दिख सकते हैं, साथ में हफ्सा अमजद, ये तीनों का कॉम्बिनेशन रहेगा बॉलिंग ओपन करने में। डेथ ओवर्स में ये तीन का कॉम्बिनेशन रहेगा। सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस यहाँ पे आलिया रियाज और अनम अमीन को है। महम तरीक मान लो सिक्सटीन्थ ओवर या फिर सेवनटीन्थ ओवर आपको करते हुए दिखेगी महम तरीक। बा, बाकी के ओवर जो रहेंगे वो आलिया रियाज और अनम अमीन ही ज़्यादातर करेंगे, या फिर नटलिया परवेज भी यहाँ पे डेथ में करते हुए दिख सकती है। अब सारा सीज़न का इनका लास्ट सीज़न जो था उसका स्टैट्स यहाँ पे दिया हुआ है, इससे भी आप अपना टीम बना सकते हो। ग्रैंड लीग के लिए पिक्स मैं यहीं पे आपको बता दूंगा। सिदरा अमीन ग्रैंड लीग के लिए अच्छी है, जवेरिया रऊफ ग्रैंड लीग हो या स्मॉल लीग हो, दोनों के लिए जवेरिया रऊफ, जवेरिया खान दोनों अच्छे हैं, लेकर चल सकते हो। उसके बाद सिदरा नवाज तो मेरे लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, और यहाँ से हफ्सा अमजद को तो बहुत लोग ले रहे हैं, आप भी लेकर चल सकते हो। इसका स्टैट्स भी यहाँ पे टोटल दिया हुआ है और ओपन कर रही है तो थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाती है। महम तरीक लास्ट मैच में अच्छा बॉलिंग करते हुए दिखी थी। अनम अमीन तो है ही अच्छी, हर मैच में हमेशा अच्छा करती है, तो इसको भी हमें लेकर चलना ही है। जब टीम डिस्कस करेंगे तब हम बात कर लेंगे यहाँ पे कि ग्रैंड लीग में किस किस को हमें लेना है। अब चैलेंजर्स की बात करें प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की, तो मेरे हिसाब से ये होना चाहिए। आयशा नसीम और मुनीबा अली ओपन करते हुए दिख सकते हैं। वन डाउन पे बिस्मा मारूफ, निदा दर, कायनात हफीज़, ऐमन अनवर, अस्मा अमीन, सबा नज़ीर, फातिमा सना, सादिया इकबाल और साइमा मलिक, ये इलेवन हो सकते हैं। और बेंच पे ये हमें देखने को मिल सकते हैं सदफ शम्स, सईदा अरूब शाह और वहीदा अख्तर। अब यहाँ से ओपन कौन करेगा भाई, तो ऐमन अनवर, फातिमा सना आपको बॉलिंग ओपन करते हुए दिख सकते हैं, और साथ में सादिया इकबाल, मतलब फोर्थ ओवर, फिफ्थ ओवर या फिर सिक्स्थ ओवर यहाँ पे सादिया इकबाल डालते हुए दिख सकती है। डेथ ओवर्स में ज़्यादा प्रेफरेंस ऐमन अनवर और फातिमा सना को ही मैं दे रहा हूँ, ये दोनों करते हुए दिख सकते हैं। साथ में सबा नज़ीर, जैसे कि मान लो फिफ्टींथ ओवर या फिर सिक्सटींथ ओवर आपको सबा नज़ीर डालते हुए दिख सकती है।
अब यहाँ पे इनके लास्ट सीजन की स्टैट्स की बात करें तो Ayesha Naseem right arm medium fast bowler भी है, पार्ट टाइम गेंदबाजी करती है। लास्ट सीजन में सिर्फ एक ही ओवर गेंदबाजी की थी जिसमें इसको विकेट नहीं मिला था। 64 रन्स किए थे टोटल पाँच मैचेस में 12.80 की एवरेज से। उसके बाद मुनीबा अली है जो कि 54.80 के एवरेज से लास्ट सीजन में खेली थी, पाँच इनिंग्स में 292 रन इसने किया था। उसके बाद बिस्मा मारूफ है, right arm leg break bowler है, लेकिन लास्ट सीजन में यहाँ पे देख सकते हो बॉलिंग नहीं की थी इसने, इसीलिए यहाँ पे इसका कोई बॉलिंग का यहाँ पे स्टैट्स मेंशन नहीं किया हुआ है। लेकिन बैटिंग से बहुत अच्छी है, एवरेज तगड़ा है 55 का, पाँच इनिंग्स में 165 रन भी किया था। Not out रही थी ज़्यादातर मैचेस में, इसीलिए यहाँ पे एवरेज इसका मुनीबा अली से ज़्यादा है। उसके बाद निदा दर है जो कि मस्ट पिक ऑप्शन है। निदा दर, बिस्मा मारूफ, मुनीबा अली, इन लोग को लेकर चलना ही है, चाहे आपकी ग्रैंड लीग की टीम हो या फिर स्मॉल लीग की टीम हो। निदा दर पाँच मैचेस 78 रन 26 की एवरेज से साढ़े बारह ओवर की गेंदबाजी की थी, दो विकेट निदा दर ने लिया हुआ था लास्ट सीजन में। अब कायनात हफीज़ की बात करें तो ये भी right arm off break bowler है, साढ़े सत्रह की एवरेज से लास्ट मैच में लास्ट सीजन में सत्तर रन स्कोर किए थे चार मैचेस में। उसके बाद आइमन अनवर है जो कि बैटिंग से तो भाई थोड़ा कम ही पॉइंट देगी, क्योंकि इनका जो है ना ये टॉप ऑर्डर जो है इनका थोड़ा स्ट्रांग है। आयशा नसीम, मुनीबा अली, बिस्मा मारूफ, निदा दर, कायनात हफीज़, ये लोग थोड़ा स्ट्रांग है तो ज़्यादातर ओवर ये लोग खेल जाते हैं, तो इनको जो है बहुत कम चांस मिलता है बैटिंग करने का। तो आइमन अनवर बॉलर बहुत अच्छी है, लास्ट मैच में लास्ट सीजन में चार विकेट्स निकाला था उन्नीस ओवर में। अस्मा अमीन एक डिसेंट पिक रहेगी, अगर खेलती है तो लेकर चल सकते हो आप भी। Saba Nazir right arm off break bowler है, बारह ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट, बहुत अच्छी पिक रहेगी। Fatima Sana right arm medium fast bowler है, छः विकेट निकाला था इसने लास्ट सीजन में, टोटल बीस ओवर की गेंदबाजी करके। उसके बाद सादिया इकबाल है, स्पिनर चाहिए तो ये भी एक अच्छी स्पिनर है, सबा नज़ीर या Sadia Iqbal, slow left arm orthodox है, सत्रह ओवर में चार विकेट इसने भी लिया था लास्ट सीजन में। साइमा मलिक है, ये भी एक डिफरेंशियल पिक का काम कर सकती है, left arm medium fast bowler है, क्लब लेवल पे छः मैचेस में छः विकेट इसने लिया हुआ है। उसके बाद आपके लिए आती है सदफ शम्स, उतनी मुझे खास लगी नहीं, लास्ट सीजन में तो खेली थी एक मैच, सिर्फ इसने एक ही बॉल का गे, ओवर गेंदबाजी की थी जिसमें विकेट भी नहीं मिला था, तो कहाँ से मिलेगा, एक ही बॉल तो की थी। उसके बाद सैयद अरूबा शाह है, right arm leg break bowler है, अगर खेलती है तो स्पिनर के तौर पे आप इसको लेकर चल सकते हो, अच्छी बॉलर है, उन्नीस ओवर में चार विकेट इसने निकाला हुआ है। उसके बाद वहीदा अख्तर है, इसने भी एक ही ओवर लास्ट सीजन में किया था, इसको भी विकेट्स नहीं मिला था, लेकिन बॉलर थोड़ी अच्छी है वहीदा अख्तर भी, क्यों इससे अच्छे हमारे पास दूसरे बॉलर्स हैं जैसे कि फातिमा सना है, साइमा मलिक है, सादिया इकबाल है, सबा नज़ीर है, तो उस उनके सामने ग्रैंड लीग में इसको ट्राई कर लेना अगर चाहते हो तो। स्मॉल लीग में तो मैं दूसरों को ही लेकर चल रहा हूँ इस मैच के लिए। तो चलो अभी बात कर लेते हैं यहाँ पे ड्रीम इलेवन टीम।
Dream11 Team की अगर मैं बात करूँ ना तो फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे नवाज को रखा है, जवेरिया खान, खैना तफीज़, मुनीबा अली, आलिया रियाज, अमजद मारूफ, निदादर अमीन, नटिलिया परवेज़ और फातिमा सना को मैंने लिया हुआ है। मैंने कैप्टनसी तो देखो दुनिया जा रही है बिस्मा मारूफ के साथ, सेफ रहेगा बिस्मा मारूफ को स्मॉल लीग में बहुत लोग कैप्टन करते हुए दिखेंगे। आपके पास डिफरेंशियल्स का ऑप्शन क्या है, एक तो ये डिफरेंशियल पिक्स है, captain Aliya Riaz, vice captain Nida Dar, या फिर वाइस कैप्टन बिस्मा मारूफ को भी कर सकते हो, या फिर सीधा सीधा कैप्टन बिस्मा मारूफ को करके वाइस कैप्टन आलिया रियाज कर सकते हो, ये आपके लिए सेफ रहेगा। ऐसे भी कॉम्बिनेशन कर सकते हो। हम एच अमजद को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, बहुत अच्छी पिक है, ओपन कर रही है प्लस चार ओवर डाल रही है, तो ग्रैंड लीग के लिए एक बहुत अच्छी पिक हो सकती है अमजद की। साथ में अनम अमीन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, फातिमा सना को ग्रैंड लीग में, नटेलिया परवेज को ग्रैंड लीग में, जवेरिया खान। और ऑप्शंस की यहाँ पे बात करें तो जवेरिया रऊफ भी है हमारे पास ऑप्शंस में। देखो यहाँ से जवेरिया रऊफ को लेकर चल सकते हो, सिद्रा अमीन को ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। उसके बाद ऑलराउंडर में बात करें तो अयमन अनवर है, जो कि यहाँ पे पांच ऑलराउंडर अगर होता भाई तो मैं लेकर चलता अयमन अनवर को। अब मैं यहाँ पे किसी को ड्रॉप नहीं कर सकता, चारों इंपॉर्टेंट है। अमजद का अगर देखेंगे तो हफ्सा अमजद का लास्ट मैच परफॉर्मेंस के हिसाब से इसको लेकर चलना है, ये ड्रॉप करना गलती भी हो सकती है क्योंकि ये रन्स प्लस विकेट्स हमें दे रही है। ये सिर्फ बॉलिंग डिपार्टमेंट से कंट्रीब्यूट करते हुए दिखेगी, अगर तीन विकेट दो विकेट प्लस लेगी तभी इसका फ़ायदा होगा। इसको भी आप डिफरेंशियल पिक के तौर पे लेकर चल सकते हो। वो आप किसको ड्रॉप करोगे वो आप पे डिपेंड है। मैं तो यहाँ पे चारों में से किसी को ड्रॉप करने की सजेशन आपको नहीं दे रहा हूँ। ग्रैंड लीग में रोटेट करके ट्राई कर सकते हो, जैसे कि बिस्मा मारूफ को ड्रॉप किया, अयमन अनवर को लिया, या फिर निदादर को ड्रॉप किया, अयमन अनवर को लिया, हसन हफ्सा अमजद को ड्रॉप किया, अयमन अनवर को लिया, ऐसे आप कर सकते हो। अब यहाँ पे बात करें तो इसका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है वहीदा अख्तर का, लेकिन मैं इसको नहीं ले रहा हूँ, रिस्क रहेगा। अगर न, मेरे हिसाब से तो नहीं खेलेगी, अगर खेलेगी तो भी मैं इसको नहीं लूँगा। मैं लूँगा फातिमा सना, नटीलिया परवेज़ और अनम अमीन को। अब ऑप्शंस की यहाँ पे बात करूँ तो तरीक एक अच्छी ऑप्शन है, सादिया इकबाल अच्छी ऑप्शन है, यस मलिक आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन यहाँ से, सॉरी यस मलिक नहीं, यस नज़ीर, ये यहाँ से आपके लिए अच्छी ऑप्शन हो सकती है। ये यस नज़ीर, यस इकबाल और एम तरीक, ये तीन आपके लिए यहाँ से ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छे पिक्स हो सकते हैं। टॉस के बाद लाइनअप्स वगैरह कुछ मिलता है तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा। ये मैच मैं टीम के साथ भी कवर करने वाला हूँ, तो मान के चलो 90% ये मेरी फाइनल टीम है। एक दो चेंजेस ऊपर नीचे होगा तो मैं आपको टॉस के बाद उसका अपडेट ज़रूर बता दूंगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो भाई लाइक कर देना, बहुत मेहनत करके वीडियो बनाई है, और सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को, नहीं किया कुछ भी सजेशंस हो तो कमेंट करके बता देना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।